कि nitish kumar की घेराबंदी जो है वो पूरी तरह से शुरू कर दी गई है कि होली से पहले केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है। जो प्रबल दावेदार हैं उसमें chirag paswan हैं, rcp singh को लेकर भी चर्चाएं चल रही है। BJP लगातार जो है वो महागठबंधन को और खासकर nitish kumar को घेरने में लगी हुई है। आरजेडी भी काफी नाराज है। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेश पुरी। आपको बता दें कि लोकसभा के चुनाव 2024 में होने हैं और इसको लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। बिहार इलेक्शन मोड में आ चुका है और BJP भी अपने सहयोगियों को आ, मजबूत कर रही है या फिर दूसरे पाले में जो है उनको अपने तरफ लाने का प्रयास शुरू कर दी है। कहने का मतलब है कि nitish kumar की घेराबंदी जो है वो पूरी तरह से शुरू कर दी गई है और इसकी सबसे पहले जो इंडिकेशन है वो देखिए कैसे मिलने शुरू हुए। chirag paswan लगातार nitish kumar के विरोध में रहे, उनको जेड प्लस सुरक्षा दी गई। कल ही आपने सुना होगा कि वीआईपी के जो अध्यक्ष हैं मुकेश सहनी, उनको भी वाई कैटेगरी की सुरक्षा दी गई। upendra_kushwaha बागी तेवर अपनाने के बाद नई पार्टी का गठन करते हैं और सबसे पहली उनकी जो विजिट होती है किसी बड़े नेता से, वो बिहार भाजपा अध्यक्ष संजय जायसवाल के साथ होती है, मुलाकात होती है। और इन सब में आपको बता दें कि एक और महत्वपूर्ण सूचना निकल के आ रही है कि rcp singh, जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हुआ करते थे पहले जदयू के, और उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, केंद्रीय मंत्री का भी पद छिन गया, राज्यसभा के लिए भी उन्हें नॉमिनेट नहीं किया गया दोबारा। उनको अपना बंगला खाली करना था दिल्ली में, जो इस्पात मंत्री रहते हुए उन्हें मिला था। आपको बता दें कि जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है उसके मुताबिक मना कर दिया गया है उन्हें कि अभी बंगला खाली करने की जरूरत नहीं है। और जो सूत्र बता रहे हैं उनका कहना है कि ये बातें जो हैं वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा rcp singh को कही गई कि अभी बंगला खाली करने की जरूरत नहीं है, आप उसमें रहें। और यह भी खबर निकल के आ रही है कि होली से पहले केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है, कुछ लोगों के मंत्री बनने की संभावना है। उसमें जो प्रबल दावेदार हैं उसमें chirag paswan हैं। rcp singh को लेकर भी चर्चाएं चल रही है क्योंकि उनके बंगले को खाली करने पर रोक लगा दिया गया है। कहा गया है कि आप अभी बने रहें उसमें, तो संभावना है कि उन्हें भी मंत्री पद ऑफर किया जा सकता है केंद्र में। और ये सारे जुगत जो हो रहे हैं वो nitish kumar को घेरने के लिए हो रहे हैं, महागठबंधन को घेरने के लिए BJP के द्वारा किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि अभी महागठबंधन संकटों के दौर से गुजर रहा है। जदयू में बगावती तेवर अपनाकर उपेंद्र कुशवाहा ने एक नया बवाल मचा दिए हुए हैं और जदयू जो है लगातार डिफेंड पर डिफेंड करते जा रही है मुख्यमंत्री के उस बयान पर जिस पर उन्होंने कहा था कि 2025 के बाद जो हैं तेजस्वी यादव ही बिहार की बागडोर संभालेंगे। लगातार सफाई दी जा रही है, चाहे वो ललन सिंह हो, केसी त्यागी हो, और ये सारा कुछ हुआ है उपेंद्र कुशवाहा के बगावत के बाद। उपेंद्र कुशवाहा ने बड़ा ही मजबूत पॉइंट पकड़ा कि जिस पार्टी का गठन लालू यादव के शासन के शासन प्रणाली के खिलाफ हुआ था, nitish kumar आज उसी दल को गिरवी रख रहे हैं लालू यादव के पास। और इसी को लेकर जो है उपेंद्र कुशवाहा बागी तेवर अपनाए और उन्होंने नए दल का गठन कर लिया। और इसके बाद से जदयू बैकफुट पर है और जो खबरें मिल रही है उसके मुताबिक आरजेडी भी काफ़ी नाराज है कि मुख्यमंत्री कई बार तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाने को लेकर वादा कर चुके हैं और उनके पार्टी के द्वारा अपने वादे पर से यू टर्न लिया जा रहा है। तो देखिए क्या होता है, BJP लगातार जो है वो महागठबंधन को और खासकर nitish kumar को घेरने में लगी हुई है। उनके जितने भी सहयोगी हैं उन पर डोरे डाल रही है, उनको सुविधाएं दे रही है, ऑफर कर रही है। और सबसे अब महत्वपूर्ण बचा हुआ है कि क्या जीतन राम मांझी को भी अपने पाले में करने के लिए कोई प्रयास BJP के द्वारा किया जाएगा, क्योंकि मांझी का भी अगर देखा जाए कुछ दिनों से उनका रवैया जो है वो भले ही कह रहे हो कि हम nitish kumar के साथ रहेंगे, जहां nitish kumar जाएंगे उनके साथ जाएंगे, लेकिन उनके बयान जो आ रहे हैं वो nitish kumar के विपरीत आ रहे हैं। nitish kumar ये कहते हैं कि तेजस्वी यादव हैं बिहार के भविष्य हैं, उनके हाथों में ही कमान सौंपना है, लेकिन मांझी अपने यात्रा के दौरान अपने बेटे को सपोर्ट कर रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि तेजस्वी से योग्य उनके बेटे संतोष सुमन हैं और वो योग्य मुख्यमंत्री बन सकते हैं। तो अब आगे देखने वाली बात है कि BJP जो घेराबंदी कर रही है, अगला उसमें निशाना क्या जीतन राम मांझी ही होते हैं, उनको भी कुछ ऑफर किया जाता है, क्या उनको भी अपने पाले में करने के लिए कुछ सुविधाएं दी जा सकती है। तो बिहार में पूरी तरह से जो चुनावी मोड है वो शुरुआत हो चुकी है उसकी, और घेराबंदी, बयान, कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी है। अब देखने वाली बात है कि महागठबंधन, जदयू, आरजेडी, कांग्रेस इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए क्या कदम उठाती है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।